जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 7 मार्च और 8 मार्च 2022 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के योग बनेंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, उनसे क्या योग होगा और इन सभी चीजों का प्रभाव आपकी दिनचर्या में कैसा होने वाला है, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े प्रत्येक क्षेत्र के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों की तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। 7 मार्च सोमवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है। भरणी नक्षत्र रहेगा। मेष राशि में चंद्रमा है और सूर्य तो कुंभ राशि में है। बुध के साथ बुधादित्य योग बना रहे हैं और गुरु भी हैं तो त्रिग्रह योग भी बना है। इसके अलावा इस दिन रवि योग भी रहेगा और अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से बारह बजकर छप्पन मिनट तक। 8 मार्च मंगलवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि, कृतिका नक्षत्र, वैधृति नाम का योग है और चंद्रमा मेष राशि में दोपहर साढ़े बारह बजे तक, उसके बाद वृषभ राशि में राहु के साथ युति करेंगे। सूर्य कुंभ राशि पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन और भी उत्तम योग बन रहे हैं। एक तो त्रिपुष्कर योग बनेगा जो अगले दिन तक बनेगा, दो दिनों तक ये त्रिपुष्कर योग बनेगा 9 मार्च की सुबह तक। और सर्वार्थ सिद्धि योग ये पूरा दिन रहने वाला है। रवि योग रहेगा, यानी इन तीन योगों में इस दिन की शुरुआत होगी। अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से बारह बजकर छप्पन मिनट तक। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब इसी के अनुसार जानेंगे कि ये दो दिन कैसे रहेंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन बाकी ग्रहों की स्थिति भी मायने रखती है और जब योग बनते हैं तो उनका प्रभाव भी आपकी दिनचर्या पर, आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र पर देखने को मिलता है। तो पहले 7 मार्च की बात कर लेते हैं कि ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा। इस दिन आप खुद को ऊर्जा से लबरेज पाएंगे, यानी बहुत एनर्जेटिक होंगे। होता है ना कई बार जब हम सुबह को उठते हैं तो स्थिति ऐसी होती है कि आपका मन हर काम में लगता है। मन होता है ये भी कर लें, ये भी कर लें, ये भी कर लें, इतनी एनर्जी होती है। लेकिन आपके लिए आ, काम ज़्यादा रहेगा, आज काम का बोझ भी ज़्यादा होगा, फिर भी आप हर चीज़ को मैनेज कर पाएंगे। आपके घर से जुड़ा निवेश आज बहुत फायदेमंद रहेगा और उन लोगों से मुलाकात होगी जिनसे आपकी मुलाकात कभी-कभी होती है। उनसे बातचीत करना, उनके उनसे संपर्क करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आपके लिए आज बेहतरी वाली चीज़ें हैं। कार्यक्षेत्र में चीज़ें वाकई में बहुत बेहतरी वाली होंगी। अगर आप कुछ लोगों से संपर्क बनाना चाहते हैं तो आगे बढ़कर उन लोगों से दुआ सलाम करना शुरू करें और ख़ासतौर से उनसे जो आपको पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि उनसे भी दुआ सलाम होना बहुत ज़रूरी है।
आज एक बहुत ही बेहतर, बहुत ही आकर्षक अवसर भी आपके लिए मिलेगा, जो संभावनाओं से भरा होगा। आज कोई निर्माण का कार्य आप शुरू कर सकते हैं, कोई अचल संपत्ति के कारोबार में निवेश करना भी बहुत फ़ायदेमंद है। लाभदायक स्थितियाँ हैं, ग्रहों की स्थितियाँ बहुत अच्छी हैं, कड़ी मेहनत का दिन है, एनर्जी भरपूर है और जब ऐसी चीज़ें होती हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करते हैं। आज आपके छोटे भाई बहन का समर्थन भी आपको मिलेगा, जो आपके कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाएगा। एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि सारी चीज़ें अच्छी नहीं होती हैं। सुनी सुनाई बातों पर, चाहे वो आपके क्षेत्र, किसी भी क्षेत्र से जुड़ी हो, आपका निजी जीवन हो, आपका कार्य क्षेत्र हो, सुनी सुनाई बातों पर आँखें मूंद कर यकीन बिल्कुल ना करें। उनकी सच्चाई को भली भांति परखें, तब आप कोई निर्णय लें। क्योंकि जीवन की जो सबसे चुनौतीपूर्ण स्थितियाँ होती हैं ना, वो यही होती हैं कि जब आप किसी की बातों पर विश्वास कर लेते हैं और ये चीज़ें कलह, कलेश और बहुत सी चीज़ों का कारण बन जाती हैं। इसीलिए इन चीज़ों को आप पहले सच्चाई जानें, तब इस चीज़ पर कोई भी प्रतिक्रिया करें। आपके अंदर साहस होगा कोई अच्छे निर्णय लेने का और कामकाज में जिसमें आपने काफ़ी मेहनत की है, वो आपके लिए लाभदायक स्थितियाँ भी बनाएगा। पार्टनर का सहयोग मिलेगा, अच्छी खबर भी मिलेगी। पति पत्नी के बीच में एक अच्छा तालमेल भी बना रहेगा तो स्थितियाँ तो काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। और ये जो चंद्रमा की स्थिति है, ये तो आपके लिए शानदार बनी ही हुई है, उत्तम स्थितियों को बना रही है, इसलिए इसका पूरा आनंद लें। आपका संचार कौशल अच्छा होगा, अपने प्रियजनों से आप बड़ा गुणवत्तापूर्वक समय का आनंद ले पाएँगे, उनसे मिलकर इन पलों का पूर्ण लुत्फ उठा पाएँगे। आज ग्रे कलर का जो वस्त्र है वो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा, यानी ग्रे कलर आपके लिए आज बहुत भाग्यशाली रहने वाला है। कलर का बहुत अहम रोल होता है, अगर आप मानते हैं तो बहुत अहम रोल होता है। तो ग्रे कलर आज आप धारण करें, कोई भी वस्त्र आज धारण करें ग्रे कलर का, तो आपके लिए उत्तम रहेगा। अब बात करेंगे 8 मार्च की। तो 8 मार्च योगों से भरपूर है। त्रिपुष्कर योग है, सर्वार्थ सिद्धि योग है। त्रिपुष्कर योग तीन गुना लाभ की प्राप्ति करने वाला है। सर्वार्थ सिद्धि योग तो है ही सभी कामों को सिद्ध करने वाला। चंद्रमा दोपहर तक मेष राशि में, उसके बाद वृषभ राशि में आएँगे। तुला राशि के लोगों के लिए अगर आप विदेश जाने के इच्छुक है, विदेश जाने का प्रयास कर रहे हैं, वर्क परमिट का इंतजार कर रहे हैं, वीजा का इंतजार कर रहे हैं, तो आपको खुशखबरी मिलने वाली है, तैयार हो जाएँ। इसके लिए आपने बहुत इंतजार किया है, इसीलिए ये खुशखबरी आपके लिए बहुत मायने रखती है। तो इस अवसर का पूरा फायदा उठाएँ, खुशियाँ मनाएँ। ये खुशियाँ बड़ी मुद्दत से, बड़ी मुश्किल से आपको मिली हैं, तो इनका मजा जरूर लें।
अगर आप आयात निर्यात के कामकाज से जुड़े हैं तो आज आपके कामकाज के लिए बहुत अच्छा दिन है। किसी विदेशी साझेदारी के संकेत भी मिल रहे हैं और इसके परिणाम भी आपके लिए बहुत बेहतर होंगे। विदेशी साझेदार आपके व्यापार के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। अपनी कंपनी के विस्तार के लिए ऐसी चीज़ों से हाथ मिलाना, ऐसी चीज़ों की तरफ़ ध्यान देना संभव है तो आप कोशिश करें। कोशिश करने से ही चीज़ें होती हैं। जब तक आप कुछ नया नहीं सोचेंगे, नया नहीं करना चाहेंगे, तब तक कुछ नहीं होगा। लेकिन फुल कॉन्फिडेंस के साथ और पूरी समझदारी के साथ और सभी चीज़ों को समझ कर तो दिन बहुत अच्छा है। बाकी कला के क्षेत्र से जुड़े हैं तो उन लोगों के लिए भी अच्छा दिन है। लवमेट के साथ अच्छा दिन बीतेगा। साथ में आप लॉन्ग ड्राइव पर भी जा सकते हैं। इस राशि की जो महिलाएँ हैं, अगर आज सफ़र करती हैं तो सामान की थोड़ी ज़्यादा सुरक्षा आपको खुद करनी होगी। बिज़नेस में कोई बड़ी डील हाथ लग सकती है। स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियाँ थी तो पहले से बेहतर आप खुद को देखेंगे। लव मेट आपको कोई अच्छा सा गिफ्ट दे सकता है तो लव लाइफ अच्छी रहेगी। रिलेशनशिप बहुत मज़बूत होगी। प्रेम जीवन बड़ा मज़बूत होगा, रोमांस करने का मौका मिलेगा और पति पत्नी के बीच में संबंध भी अच्छे होंगे। पार्टनर भी आज आपको कोई उपहार दे सकता है। सिंगल लोगों के लिए भी आज का दिन अच्छा है, आज उनका उनको प्यार मिल सकता है। अब स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए दिन जो है वो अनुकूल होने वाला है। योग अच्छे हैं, योगों का जो प्रभाव है वो अच्छा है तो ज़ाहिर है विद्यार्थियों के लिए भी दिन जो है वो अनुकूल ही रहेगा। आप अपनी पढ़ाई को लेकर काफ़ी पॉजिटिव होंगे और काफ़ी फोकस्ड भी रहेंगे। और जब आपका फोकस बढ़ता है तो आपका मन लगता है पढ़ाई में और यही चाहिए। तो इस फोकस को बढ़ाएँ और अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।